प्रधान मंत्री अनुराग ठाकुर ने एक प्रिश्वार्था कर कैबिनेट के फैसलों की जनकारी दी इस दौरान उन्होंने कहा कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी सदा अन दाताओं के पच्छ में रहे तभी तो कृषी मंतराले के साथ किसान कल्यान मंतराले भी इसका नाम रखा गया उन्होंने बताया कि आर्थिक मामलो की कैबिनेट कमेटी की बैठक में गन्ने की FRP बढ़ाने का फैसला लिया गया गन्ने की FRP दस रुपे प्रतिक क्विंटल बढ़ाई गई है गन्य की एफार्पी बढ़कर अब 315 रुपे प्रतिक विंडल हो गई है इससे देश के 5 करूण किसानों को फायदा होगा अब जो निर्णे हमने आज की बैठक में हुए उसमें पहला अगर मैं कहूं तो परदान मंतरी निरेंदर मोदी जी सदा अन दाताओं के पक्ष में रहे तभी तो क्रिशी मंतराले के साथ किसान कल्यान मंतराले भी इसका नाम रखा गया और किसानों को लेके प्राथमिक्ताएं भी दी गई निर्णे भी किये गई और आज भी गन्या किसानों को उचित मूले मिले तो पहली उक्टूबर 2023 से 30 सप्तंबर 2024 तक की अवधी में चीनी मिलो के द्वारा गन्या किसानों को उचित मूले मिले उसमें बढ़ोतरी की गई है आज तक का सबसे जादा जो दाम है 315 रुपे प्रतिक वेंटल मूले उसको निर्धारित किया गया है ये गन्या के मुल्या का भुक्तान चीनी मिलो द्वारा सीधे तोर पर किसानों को किया जाएगा और ये क्रिशी लागत और मुल्य आयोग CACP इसके द्वारा पहले स्टेट से स्टेक होल्डर से सबसे इनके सुझाव और रिकमेंडेशन देने के बाद गन्या की उत्पादन लागत वह अन्या बाय प्रड़क्ट जैसे की गोड गन्या की खोई इत्यादी की बिक्री से प्राप्त होने वाली राशी इन सब को उचित प्रॉफिट मार्जन जैसे फेक्टर्स को ध्यान में रखते वे तैक किया जाता है पिछले साल ये 305 था इस साल 315 किया गया है लेकिन अगर आप पुराने आंकडों को देखेंगे तो 2013-14 में 210 रुपे प्रती क्वेंटल इसका रेट था जो आज बढ़कर 315 रुपे प्रती क्वेंटल हुआ है 2013-14 में कुल प्रिक्यूर्मेंट हुई थी तो 57,104 क्रोड रुपे की हुई थी जबकि 2022-23 में ये 113,000 क्रोड के लगबग हुई अगर मैं यूपिय के कालखंड की बात करूँ अगर 2004-14 की तो कुल मिलाकर 2,71,204 क्रोड रुपे की खरीद हुई वैल्यू जो है उसकी और 2014-2023 तक 7,44,66 क्रोड पे खरीद में हुई आपको याद होगा उस समय के अगर परिदिर्श्य आप देखें गंणा किसानों को सडकों पर रोक लगानी पड़ती नैशनल ही पर जाम रहते थे पैसों का भुकतान नहीं होता था लेकिन आप पिछले कुछ सालों का अगर देखेंगे पूरा भुकतान किसानों को किया गया है अगर मैं पिछले 5-6 सालों की बात करूँ तो 99.8% 99.7% इस तरह से भुक्तान हुआ है और जो बैक लॉग था वो भी क्लियर किया गया इसका सबसे बड़ा अगर आप उधारन देखें तो कहां फरक पड़ा है जो परधान मंत्री जी ने कहा कि एथनॉल को हम अपने क्रूड ओयल के साथ मिक्स करके पेट्रोल डीजल इसके तो वहां पर अभी 10% से जादा हो गया है अब एथनॉल के लिए जो रिक्वार्मेंट हमारे गन्ने की है उसके लिए पिछले साल 20,500 क्रूड रुपे का भुक्तान डिस्टलिरिस के उद्वारा किया गया है डिस्टलिस को किया गया है शूगर मिल्स को किया गया है इससे प पॉक रखना पड़ता तो और किसानों को पैसा नहीं देते थे आज ये फाइदा हुआ है कि जहां एक और आत्मनेर भरता को बल मिला है फॉरन एक्षेंज कम खर्चों उतना कुरूड आयल हमें कम मंगवाना पड़ता है और एथनॉल सेक्टर के ग्रोथ को भी इससे बल मि हमें करेंज क्टी है ।